नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। ये दो चेहरे ध्यान से देखिए, एक हैं भारतीय जनता पार्टी के सांसद Brij Bhushan Sharan Singh और दूसरे हैं मोहम्मद Zubair. दोनों ही सोशल मीडिया पर अलग-अलग वजहों से अलग-अलग समय ट्रेंड करते रहे हैं। इस समय अगर सोशल मीडिया और Twitter को देखिए तो ऐसा लगता है कि भारत में मोहम्मद Zubair से बड़ी कोई खबर नहीं है, कोई और ट्रेंडिंग पॉइंट नहीं है। मोहम्मद Zubair ऑल्ट न्यूज के संपादक हैं। उन्हें गिरफ्तार करने की मांग को जिस तरह से ट्रेंड कराया जा रहा है वह साफ करता है कि कौन क्यों उनके निशाने पर है। उनके खिलाफ 6 एफआईआर पहले से हैं, 7वीं कर दी गई है। वह फैक्ट चेकिंग वेबसाइट का हिस्सा हैं जो फर्जी खबरों, फर्जी वीडियो और नफरत करने वाली ब्रिगेड का पर्दाफाश करते हैं। यानी इतने में आप समझ ही गए होंगे कि उन्हें निशाने पर किसने लिया है और कौन चाहता है कि मोहम्मद Zubair गिरफ्तार हों। और ये दूसरा चेहरा भारतीय राजनीति का सबसे बड़ा चेहरा है, क्योंकि इनके ही जिम्मे बहुत से बड़े नेक काम हैं। इन्हीं की वजह से, Brij Bhushan शरण के कारनामों की वजह से पहली बार ऐसा होगा कि भारत, भारतीय खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय मंच पे जब कुश्ती लड़ेंगे तिरंगा उनके साथ नहीं होगा, क्योंकि इंटरनेशनल फेडरेशन ने भारतीय कुश्ती संघ को डिसबैंड कर दिया, मान्यता नहीं दी है। अब देखिए, यह शख्स जिसपे यौन उत्पीड़न का आरोप, उसकी गिरफ्तारी की मांग या उसे ट्रेंड कराने की मांग, ये सारी ब्रिगेड नहीं करती दिखाई दे रही है। वह पीछे पड़ी है इस समय मोहम्मद Zubair के। वजह आइए पड़ताल करते हैं। आइए सबसे पहले देखते हैं कि मोहम्मद Zubair पर इतनी ज्यादा प्रेम वर्षा क्यों हो रही है। ये लोग जो फूल बरसा रहे हैं, दरअसल ये कौन लोग हैं और ये क्यों चाहते हैं कि तुरंत ही तुरंत इनकी गिरफ्तारी हो जाए। ये लोग जिनको आप अकाउंट देख रहे हैं स्क्रीन पर, ये दरअसल मोहम्मद Zubair से इतने ज्यादा भयक्रांत क्यों हैं? ऐसा क्या काम कर रहे हैं मोहम्मद Zubair? ऑल्ट न्यूज ऐसा क्या काम कर रहा है जिसकी वजह से ये लोग इस तरह से परेशान हैं? अभी ये जो 7वीं एफआईआर हुई है, इसकी वजह है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के Muzaffarnagar इलाके में Tripta Tyagi नाम की टीचर वीडियो पर मुस्लिम छात्र को बाकी हिंदू छात्रों से पिटवाती हैं।
और यह वीडियो वायरल हुआ, तमाम लोगों ने इसे शेयर किया और बाद में ये जो दोनों बच्चे हैं, एक हिंदू और एक मुसलमान, इसे वहां की जो खाप है, वहां पर जो टिकैत हैं, उन्होंने सार्वजनिक आयोजन करके दोनों को गले भी मिलवाया। यानी दोनों की पहचान सबके सामने थी क्योंकि उसको सबने कवर किया था। इस समय जो एफआईआर हुई है उन पर, उसकी वजह यह है कि इस मुस्लिम छात्र की पहचान को उन्होंने उजागर किया, एफआईआर हुई। और आप देखिए, ये जो पूरा का पूरा वाकया है जो हमारे सामने इस समय आया है, इसे लेकर जिस तरह से पूरे सोशल मीडिया पर, अलग-अलग अखबारों में, अलग-अलग चैनलों में यह समझाने बुझाने की कोशिश हो रही है कि दरअसल यह सांप्रदायिक मुद्दा नहीं है, इसे सांप्रदायिक एंगल से नहीं देखना चाहिए। दरअसल दोषी टीचर जो इस स्कूल की मालकिन भी हैं, उन्हें बचाने की लंबी साजिश का एक छोटा सा हिस्सा है। यहां पर अक्सर हमें याद आते हैं Brij Bhushan Sharan Singh. उसकी वजह बहुत साफ है, क्योंकि आप देखिए, यह शख्स जिस शख्स के खिलाफ देश की आला महिला पहलवान धरने पर बैठी, सड़कों पर उतरी, सब कुछ हुआ, लेकिन उन्हें गिरफ्तार करने के लिए यह ब्रिगेड सामने नहीं आई, जबकि मामला उस समय हिंदू बेटियों का था। इन हिंदू बेटियों को बचाने के लिए ये जो ब्रिगेड इस समय उतरी हुई है वह सिरे से गायब थी और Brij Bhushan Sharan Singh का कुछ नहीं हुआ। आज की तारीख में भी जब इतना बड़ा धक्का भारतीय कुश्ती भारत के पहलवानों को लगा, तब भी कहीं से भी मांग नहीं उठी कि आखिर इस शख्स की गिरफ्तारी क्यों नहीं की गई। यह जो दो पहलू हैं, यह बता रहे हैं कि एक ही कानून, एक ही संविधान किस तरह से नफरती ब्रिगेड काम करती है, इस्तेमाल करती है। इस पूरे प्रकरण में अगर सोशल मीडिया पे जो इन्फ्लुएंसर्स होने का, यानी प्रभावशाली दल, प्रभावशाली व्यक्ति होने का जो दम भरते हैं, उसके जो पुरोधा हैं, अगर उनका जिक्र ना किया जाए, क्योंकि वे सीख दे रहे हैं, वे गाइड कर रहे हैं, कई बार ऐसा लगता है पुलिस को, प्रशासन को, क्योंकि वे सबको समझा रहे हैं कि इस मामले को धार्मिक एंगल से मत देखो, और साथ ही साथ धमका भी रहे हैं कि धार्मिक एंगल से इसलिए मत देखो क्योंकि तुमको सबको यहीं रहना है। और ध्यान दीजिए, ये जो इन्फ्लुएंसर हैं या इस तरह का जो समूह है, ये कभी खुलकर और कभी पर्दे के पीछे से भारतीय जनता पार्टी या आरएसएस के लिए जो बैटिंग करते हैं, इन तमाम लोगों के लिए ये जो महान विचारक हैं, जो सामाजिक न्याय की भी बात करते हुए दिखाई देते हैं, वे कह रहे हैं कि मुस्लिम बच्चे को मारा गया तो क्या हो गया, इसमें सांप्रदायिक एंगल नहीं है, क्योंकि दलितों के बच्चों को तो लगातार ही मारा जाता रहा है।
इनसे बस यह सवाल पूछना जरूरी है कि अगर आपके हिसाब से एक मुस्लिम बच्चे को यह कहकर कि वो मुस्लिम है, हिंदू बच्चों से पिटवाया जा रहा है, अगर यह सांप्रदायिक नहीं है तो क्या दलित उत्पीड़न को जो लोग दलित उत्पीड़न नहीं मानते हैं वो गलत नहीं है? इस तरह के जो हमले हो रहे हैं, इन्हें समझने की बहुत जरूरत है। दोस्तों, मामला सिर्फ ऑल्ट न्यूज का नहीं है, मामला मीडिया पर है। मीडिया पर जिस तरह से हमले तेज हुए हैं, इसमें एक कड़ी ऑल्ट न्यूज पर हमले की है, तो दूसरी तरफ आपको गांव सवेरा जैसा एक न्यूज़ पोर्टल भी दिखाई देता है जिसका Facebook अकाउंट बंद किया जाता है, Twitter अकाउंट बंद किया जाता है। वजह बहुत साफ है कि यहाँ पर सरकार को बहुत तकलीफ है सच से, जिस तरह से ऑल्ट न्यूज़ से तकलीफ है कि वह नफरत के माहौल में नफरत का पर्दाफाश करता है और एक तरह से समाज को लड़ाने के बजाय मेल मिलाप की राह दिखाता है, यानी सच पर्दे में रहे, इसके लिए अलग-अलग ढंग से काम हो रहा है और जो लोग सच के साथ खड़े हैं उन्हें निशाने पे लिया जा रहा है। संगोल युग के निशाने पर कभी मुसलमान, कभी दलित, कभी महिलाएं, कभी भारतीय नागरिक किस तरह से आते हैं और किस तरह से यह मामला जानलेवा साबित होता है, इसकी ताज़ा मिसाल हैं मोहित यादव, जो इस समय हमारे बीच नहीं रहे। यह बस ड्राइवर, कंडक्टर बरेली से कौशाम्बी ले जा रहे थे बस को। दो यात्रियों ने इनसे रिक्वेस्ट की कि नमाज पढ़नी है, कहीं भी आप रोकेंगे आप बता दीजिएगा। और इनका वीडियो भी है जिसमें ये कह रहे हैं कि दरअसल कुछ यात्री पेशाब करने के लिए रुकना चाहते थे, रोकना चाहते थे, उस समय उन्होंने बस रोकी और उसी समय जिन लोगों को नमाज पढ़नी थी, दो यात्रियों को, वे उतरकर नमाज पढ़ने लगे। मामला बढ़ा क्योंकि हम सब जानते हैं कि इस समय मुसलमान, मुसलमानों का नमाज पढ़ना, मुसलमान होना ही अपने आप में काफी है नफरती ब्रिगेड को उकसाने के लिए। यहां पर इस नफरती ब्रिगेड ने मोहित को निशाने पे लिया, उन्हें नौकरी से निकाल दिया गया। वे भीषण डिप्रेशन में चले गए और 27 अगस्त को उन्होंने आत्महत्या कर ली, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि जिस तरह का माहौल उनके खिलाफ बना दिया गया है कोई उन्हें बचा नहीं सकता। मैं यहां सीधा सवाल आपसे पूछना चाहती हूं कि क्या आप, आप सब, आप सबको लगता है कि मोहित यादव ने अपराध किया था? यह उनकी आत्महत्या नहीं, सिस्टम द्वारा की गई हत्या है। अब देखिए, ये जो नफरत है, ये जो नफरत का सैलाब है, ये कहीं रुकता नहीं है। ये जो तस्वीर आपको दिख रही है, इस तस्वीर के साथ जो वीडियो है वह हम और आप शायद देख ना पाएं। यह महाराष्ट्र के अहमदनगर से आया हुआ है। यहाँ Dalit नौजवानों को उन पर आरोप लगाया जाता है कि वे बकरी और कबूतर चुरा रहे थे। एक समूह पकड़ता है, बताने की जरूरत नहीं कि दबंग जाति का समूह है, बेदर्दी से पीटता है, कपड़े उतार कर पेड़ पर लटकाकर उल्टा मारता है। यह सब सरेआम होता है, वे खुद इसका वीडियो बनाते हैं। आइए चलते हैं मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के सागर में, और ध्यान रहे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान राखी पर यह घोषणा कर चुके हैं कि तमाम महिलाओं को राखी के तोहफे में वह ढाई सौ रुपए दे रहे हैं। देखिए इस बहन को, यह बहन है नितिन अहिरवार की। इसकी चीखें आप सुन नहीं पाएंगे। भीषण रुदन, वजह नितिन को भीड़ ने पीट पीट कर मार डाला। ये जो भीड़ है यह नितिन की मां को निर्वस्त्र करने पर उतारू होती है, उसके कपड़े फाड़ दिए जाते हैं। वजह 2019 में दबंग जाति के जो प्रमुख आरोपी हैं विक्रम सिंह ठाकुर, उनके खिलाफ इस परिवार ने आरोप लगाया कि वह उनकी बहन का यौन उत्पीड़न कर रहा है। सागर के पुलिस अधिकारी लोकेश सिन्हा, उनके मुताबिक ठाकुर अहिरवार परिवार पर केस वापस लेने का दबाव बना रहा था। परिवार नहीं मारा इसलिए पीट पीट कर मार डाला गया। और आप देखिए यह तस्वीर भी, इसमें एक आरोपी की फोटो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के साथ है। इस तरह की अनगिनत घटनाएं हो रही हैं देश के अलग-अलग हिस्सों में। कहीं नफरत धर्म से है, कहीं नफरत जाति से है, लेकिन नफरत नफरत और नफरत का बोलबाला है और इसे खुलेआम सरकारों का, सत्ता का संरक्षण हासिल है। आइए देखते हैं इस नफरत के खिलाफ जमीन पर किस तरह के स्वर सुनाई दे रहे हैं हमको। सबसे पहले तस्वीर उन महिलाओं की जिन्होंने अपने परिजनों को सीवर और सेप्टिक टैंक में खो दिया और सरकार ने झूठ बोला संसद में। सिर्फ 2023 के आंकड़े के बारे में इतना बड़ा खेल किया कि 9 लोग मारे गए सीवर और सेप्टिक टैंक में, जबकि 60 भारतीय नागरिक अपनी जान खो चुके हैं। इसके खिलाफ जो गुस्सा है वह फूटा दिल्ली में सफाई कर्मचारी आंदोलन के स्टॉप किलिंग अस कैंपेन के एक हिस्से के तौर पे। आइए सुनते हैं इनमें आई दो महिलाओं की कहानी।
ये दो महिलाएं भारतीय नागरिक विक्रम और अमन वाल्मीकि से जुड़ी हुई हैं। इसी साल 2023 में ग्वालियर में 15 जून को सेप्टिक टैंक सीवर को साफ करते हुए भारतीय नागरिक, ये दोनों भारतीय नागरिक अपनी जान खोते हैं और सोनम और उर्मिला पहुंचती हैं दिल्ली। दिल्ली में आवाज़ उठाती हैं, अपने छोटे बच्चों के साथ आई हुई हैं सोनम, सीधे-सीधे सवाल पूछती हैं कि आखिर क्यों उनके पति को मार डाला गया, आखिर क्यों Modi सरकार लगातार सीवर और सेप्टिक टैंक में झूठ बोल रही है। उर्मिला पूछती हैं आखिर क्यों उन्होंने अपने बेटे को खोया। सुनिए सोनम और उर्मिला का, और देखिए ये दोनों छोटे बच्चे आए हैं, ये पूछ रहे हैं कि मोदी जी आप हमारे प्रधानमंत्री हैं, अगर हमारे पिता गटर में नहीं मरे तो उन्हें हमें वापस दीजिए। ये सब अपने अपने परिजनों की तस्वीर लेकर देश की राजधानी में दस्तक देने पहुंचे।
पंद्रह जून को चैम्बर में घर से बुलाया फ़ोन लगा के।
हम्म।
मना कर रहे थे कि काम पे मैं आज नहीं जाऊंगा।
हम्म।
हाँ, ज़बरदस्ती फ़ोन करके बुलाया उनको कि आना होगा तुम्हें।
अच्छा, अभी जून में ही हुई, इसी साल जून में?
हाँ। हाँ, इसी साल जून में।
जून की ही है फोटो ये। अच्छा, पंद्रह जून की।
हाँ।
अच्छा, अब आप कमाती हैं? घर में कौन-कौन और कमाता है?
घर में कोई नहीं कमाता है, बड़े जेठ हैं तो वो बिलदारी करते हैं।
अच्छा, आप नौक आप पढ़ी लिखी हैं?
जी मैम, मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ और कुछ काम भी नहीं करती, मैं घर पर रहती हूँ। मेरे पति कमाते थे, वही घर खर्चा चलाते थे।
हम्म। अभी आप क्या मांग लेकर दिल्ली आई हैं?
परमानेंट नौकरी के लिए मांग लेके आए हैं।
ये दो महिलाएं या उनके जैसी अनगिनत महिलाएं जिस तरह का प्रतिरोध बुन रही हैं, जिस तरह से नफरत के खिलाफ आवाज बुलंद कर रही हैं, देखिए वो कैसे मिलता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस तस्वीर से, जहां पर देश का मान और शान बढ़ाने वाले Neeraj Chopra खड़े हैं अपने साथ पाकिस्तान के एक एथलीट को लेकर, और उनकी मां सरोज देवी जो बताती हैं कि नफरत करने से नहीं, मोहब्बत करने से गोल्ड मेडल मिलता है। Neeraj Chopra विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने के बाद जिस तरह से पाकिस्तान के खिलाड़ी arshad nadeem के साथ होते हैं और जिस तरह से दोनों साथ मिलकर खेल और मोहब्बत का वितान रचते हैं, उनकी शक्ल के साथ-साथ ये सफाई कर्मचारी महिलाएं जुड़ती हैं, क्योंकि वे दोनों बता रहे हैं कि देश नफरत से नहीं, मोहब्बत से चलना चाहिए। शुक्रिया।